जानकार कहते हैं कि जीवन बीमा लेने का सबसे उचित समय तब है जब व्यक्ति पर किसी भी तरह की जिम्मेदारी ना हो। लाइफ इंश्योरेंस जितना जल्दी हो सके ले लेना चाहिए। उम्र के साथ बढ़ने वाली स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतों के कारण जीवन बीमा मिलने में कठिनाई हो सकती है। लाइफ इंश्योरेंस प्लान मतलब एक ऐसी पॉलिसी जो आपके साथ भी और आपके बाद भी आपके परिवार का साथ निभाए। यह एक ऐसा निवेश है जो किसी भी अनहोनी की स्थिति में परिवार को आर्थिक सुरक्षा प्रदान करता है। कोविड 19 के इस दौर ने हर परिवार के लिए लाइफ इंश्योरेंस की अहमियत को और बढ़ा दिया है। यदि आप लाइफ इंश्योरेंस लेने जा रहे हैं तो यह जरूर जान लें कि बाजार में कितने तरह के प्लान हैं और उनमें से कौन सा प्लान आपके लिए बेहतर है। तो मैं आपको अपने इस वीडियो के माध्यम से लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी के बारे में जानकारी दूंगा, आपको बताऊंगा कि मार्केट में कितने प्रकार के लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी चल रही हैं, आपके लिए कौन सा लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी बढ़िया रहेगा। यदि आप लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं और अपने लिए कोई एक बढ़िया पॉलिसी खरीदकर अपने परिवार को सुरक्षा प्रदान करना चाहते हैं तो मेरे इस वीडियो को ध्यानपूर्वक देखेंगे और सुनेंगे। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से विनती है कि यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं और मेरे वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल में दिए हुए बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि मेरे द्वारा बनाए गए वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको आसानी से मिल सके। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी कितने प्रकार की होती है। लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी कई प्रकार की होती है। कुछ पॉलिसी आपको कवर के साथ-साथ निवेश के माध्यम से रिटर्न पाने का विकल्प भी देती है। अपनी जरूरत के अनुसार आप अपने लिए एक बेहतर पॉलिसी का चयन कर सकते हैं। हमारे लिस्ट में पहले नंबर पर जो पॉलिसी आती है उसका नाम है होल लाइफ प्लान। जैसा कि नाम से कंफर्म है कि पॉलिसी का नाम होल लाइफ प्लान है, तो इस पॉलिसी के तहत पॉलिसी धारक को जीवन भर की सुरक्षा प्रदान की जाती है। परिवार के एकमात्र कमाने वाले सदस्य जीवन भर के कवरेज के लिए होल लाइफ प्लान ले सकते हैं। इससे पॉलिसी धारक व उसके परिवार को अपनी बाकी की जिंदगी के लिए सुरक्षा और सेविंग कवर मिलेगा। इसके लिए न्यूनतम उम्र 18 वर्ष होनी चाहिए। अधिकतम 50 या 60 वर्ष की आयु तक के व्यक्ति को ही पॉलिसी दी जाती है। इसका प्रीमियम ज़्यादा होता है। इमरजेंसी में पॉलिसी होल्डर बीमा कंपनी से कर्ज ले सकते हैं। यह पॉलिसी उनके लिए बहुत ही लाभदायक है।
जो बिना जोखिम लिए अपने निवेश को सुरक्षित करना चाहते हैं। इसमें पॉलिसी धारक के पास इंश्योर्ड सम को आंशिक रूप से विदड्रॉल करने का ऑप्शन भी होता है। दूसरे नंबर पर term insurance प्लान आता है। यह बेसिक इंश्योरेंस है जो किसी दुर्घटना की स्थिति में संभावित वित्तीय नुकसान से पूरे परिवार को सुरक्षा देता है। इसे लगभग सभी आयु वर्ग के लोगों के लिए बेहतर माना जाता है। इसमें कम प्रीमियम भुगतान में ज़्यादा कवर मिलता है। term insurance में टर्म के दौरान पॉलिसी धारक की मृत्यु होने पर एक तय रकम नॉमिनी को दी जाती है। दूसरों के मुकाबले इस पॉलिसी में प्रीमियम कम होता है। इसमें चुने गए टेन्योर के लिए कवरेज मिलता है। हालांकि टर्म प्लान में मैच्योरिटी बेनिफिट नहीं होता। term insurance आप न्यूनतम पाँच साल के लिए ले सकते हैं। term insurance के तहत आप पैसों की सेविंग नहीं कर सकते, क्योंकि term insurance में मैच्योरिटी पूरा होने पर आपको किसी भी तरीके का लाभ नहीं दिया जाता है। term insurance के तहत आपको केवल और केवल दुर्घटना की स्थिति में ही लाभ दिया जाता है। इसमें सिर्फ डेथ बेनिफिट का ही लाभ मिलता है। Number three, unit linked insurance plan. ULIP या यूनिट लिंक्ड इंश्योरेंस प्लान में निवेशक को प्रोटेक्शन और निवेश दोनों का फायदा मिलता है। प्रीमियम का एक हिस्सा निवेशक को लाइफ कवर देता है, जबकि दूसरा हिस्सा कंपनी स्टॉक मार्केट एवं डेट फंड में इन्वेस्ट करती है। इस वजह से इसमें रिटर्न मार्केट के उतार चढ़ाव पर आधारित होता है, लेकिन आप तय कर सकते हैं कि आपका कितना पैसा शेयर में लगे और कितना पैसा बॉन्ड में लगे। ये प्लान लगभग 10 से 15 साल तक के होते हैं। यूनिट लिंक्ड इंश्योरेंस प्लान में आपको टैक्स में छूट का लाभ भी मिलता है। नंबर चार पर endowment policy आता है। इस पॉलिसी में एक निश्चित अवधि के लिए रिस्क कवर होता है और उस अवधि के समाप्त होने पर बोनस के साथ अश्योर्ड सम पॉलिसी धारक को वापस मिलता है। पॉलिसी धारक की मौत होने या निर्धारित समय के बाद पॉलिसी अमाउंट की फेस वैल्यू का भुगतान किया जाता है। कुछ बीमा कंपनियां इस पॉलिसी में गंभीर बीमारी के मामले में भी भुगतान करती है। इस पॉलिसी की अवधि लगभग 10 से 25 साल तक होती है। इसमें प्रीमियम का एक हिस्सा निवेश होता है और दूसरा हिस्सा इंश्योरेंस के लिए प्रयोग होता है। पांचवें नंबर पर पेंशन प्लान पॉलिसी आती है। यह प्लान रिटायरमेंट के बाद की जिंदगी को आर्थिक सुरक्षा देता है, लेकिन इसमें लाइफ इंश्योरेंस कवर नहीं मिलता। इस प्लान में जॉब के दौरान भरा गया प्रीमियम रिटायर होने के बाद बोनस के साथ पॉलिसी धारक को पेंशन के तौर पर मिलता है। यह भुगतान मासिक, छमाही या सालाना आधार पर हो सकता है। पेंशन प्लान में एक साथ प्रीमियम देने या फिर वार्षिक आधार पर प्रीमियम देने का विकल्प होता है। पेंशन के कुछ प्लान में पॉलिसी लेने वाले व्यक्ति के न रहने पर नॉमिनी को पेंशन दी जाती है। नंबर छः, मनी बैक इंश्योरेंस पॉलिसी। इस पॉलिसी में बचत और बीमा दोनों खूबियां हैं। यह गारंटी के साथ रिटर्न देने वाला रिस्क फ्री प्लान है। इसमें पॉलिसी मैच्योर होने पर पॉलिसी धारक को प्रीमियम के तौर पर दिया गया पैसा बोनस के साथ मिलता है। मैंने आपको अपने वीडियो के माध्यम से जितने भी पॉलिसी की जानकारी दी, उन पॉलिसी को आप अपनी ज़रूरत के हिसाब किसी भी एक पॉलिसी का सिलेक्शन करके उसे परचेज कर सकते हैं। और यदि आप इन पॉलिसी के बारे में और कोई अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे नीचे दिए हुए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं आप लोगों के सभी सवालों का जवाब दूं। मेरा ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल में दिए हुए बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि मेरे द्वारा बनाए गए वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको आसानी से मिल सके। आज्ञा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत।